नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gusain Sir चैनल में। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। तो इस वीडियो में आज हम आपके लिए कुछ नया लेकर आए हैं। दीपावली में हम चाइना की लड़ियाँ यूज़ करते हैं, जिससे हमारा कोई प्रॉफिट नहीं होता है, बल्कि चाइना वालों का प्रॉफिट होता है। तो हम उनका प्रॉफिट क्यों करें? हमें अपने देश का प्रॉफिट करना चाहिए ना, अपने देश का हम सामान यूज़ करना चाहिए, तो जिससे चाइना का बायकॉट करके हम अपनी स्वदेशी लड़ियों का यूज़ करें। तो आज हम यहाँ पर इंडियन लड़ियाँ बनाने जा रहे हैं, तो आइए जानते हैं ये सब कैसे होगा।
चलो आइए देखते हैं कौन कौन से यानी कि जो हमारे सामान है जो indian ladi बनाने में यूज़ होने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो आप वायर रखी है हमने, डिफरेंट डिफरेंट कलर की है और कलर की वायर अवेलेबल है हमारे पास, ठीक है। तो ये ग्रीन हो गई, ठीक है, ब्लैक हो गई, ये रेड हो गई, ठीक है। Then उसके बाद हमें जो जरूरत पड़ेगी वो हमें पड़ेगी डायोड्स की, ठीक है। ये आपके पास डायोड आते हैं आपके पास, ठीक है। अब मैं अगर आपको एक डायोड इस पर दिखाऊं, ठीक है, ये जो डायोड है इसमें एक ब्लैक पट्टी है और एक सिल्वर पट्टी है। सिल्वर पट्टी होती है पॉजिटिव टर्मिनल और जो ब्लैक पट्टी है वो है नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। आगे भी इसको बताऊंगा मैं आपको और आपको पिक्चर में भी दिखाई दे रही होगी स्क्रीन पे, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में, नेगेटिव के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, ये है रजिस्टर का पूरा थाउजेंड का पैकेट, ठीक है। सिंगल में अगर आपको दिखाऊं तो ये रेजिस्टेंस आपका वन के ओम का है, ये भी आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा वन के ओम, ठीक है। कलर कोडिंग है इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप की। और बात करते हैं जो हमें यूज होगी वो होगा ये लड़ी, ठीक है। ये बल्ब का पैकेट, ये हज़ार पीस का बल्ब का पैकेट है, एलईडी बल्ब। और एलईडी बल्ब की खास बात जाने तो ये जो एलईडी बल्ब होते हैं, ठीक है, इनमें एक लंबी टांग होती है और एक होती है छोटी टांग, ठीक है। आपको साफ दिखाई दे रही होगी हर एलईडी बल्ब में लंबी टांग और छोटी टांग होगी। अब ये लंबी और छोटी का क्या फर्क है? जो ये लंबी टांग होती है ना इसकी एलईडी बल्ब की, ये होती है पॉजिटिव टर्मिनल, यानी कि ये बनेगी पॉजिटिव, ठीक है। और ये जो छोटी होती है ये होती है नेगेटिव टर्मिनल, तो ये नेगेटिव टर्मिनल बनेगी आपके कनेक्शन की, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, हम जो लड़ी बनाने वाले हैं ये पूरा पैकेट है थाउजेंड पीस का, ये diamond cap के नाम से आता है। और इसके नीचे का देखें तो ये होल्डर है, ठीक है। अब ये हमने खोल के रखे हुए हैं, ये diamond cap आपको ऐसा दिखेगा, ठीक है, और ये इसका होल्डर इस तरीके से, ठीक है। और जब ये ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है, इनमें चूड़ी होती है, ज्वाइन इसको हम इस तरीके से कर सकते हैं, तो ये आपका ऐसा दिखेगा। और ये जब बल्ब इसके अंदर ग्लो करता है तो बहुत ही अच्छे से ग्लो करता है, ठीक है। ये नाइन वोल्ट की बैटरी से मैं आपको ग्लो करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर, ठीक है। तो ये आपकी लड़ी ऐसे जलते हुए दिखेगी। साथ में सीजर है छोटी सी, जो आप घर में भी यूज़ करते हैं, उस सीजर का प्रयोग कर सकते हैं लड़ी बनाने के लिए। अच्छा, ये बंडल है हमारे पास, आप कितने मीटर की काट सकते हैं, हमने यहाँ पे दस मीटर की वायर काट रखी है, ठीक है। साथ में हमने छोटी छोटी वायर्स कट कर रखी है, ठीक है। तो ये सब मटेरियल हमारा पूरा यूज होने वाला है indian ladi बनाने के लिए, ठीक है। तो आइए, हमने ये जो काटा हुआ है आपका दस मीटर का काटा हुआ है, आप इसे बारह मीटर, ठीक है, अस्सी मीटर, सत्तर मीटर की काट सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं उसमें। तो अब देखो ये जो हमारा कटी हुई वायर है आपकी, ठीक है, तो ये बनेगी आपकी पॉजिटिव टर्मिनल, और ये जो हमने छोटी छोटी कट कर रखी है ना, छोटी छोटी वायर्स, ये आप 12 इंच की 13 इंच की कट कर सकते हैं, उससे बड़ी नहीं, वरना अच्छी नहीं दिखेगी, ठीक है। तो ये छोटी वाली बनेगी आपकी नेगेटिव टर्मिनल। अब कैसे बनेगी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें क्या करो, इसमें तो गांठ मार लो आप छोटी सी, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब अब ये जो है आपको, ठीक है, इसको आप या तो सीजर से छिल सकते हो, ठीक है, इसका प्लास्टिक का जो कवर है वो निकाल सकते हो, और ये प्योर कॉपर है आपका, ठीक है, कॉपर की वायर से हमारी, ठीक है, एल्यूमिनियम की नहीं है, ठीक है। चाहो तो आप इसे सीजर से छील लो, या फिर आप जैसे गृहिणियाँ होती है घर की house wife, वो उनको अपने नाखून से भी छील सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब इसको कुछ इस तरीके से ट्विस्ट कर दो, सिंपल हाथ का काम है, घर में बैठे कोई भी कर सकता है, ठीक है। आप मटेरियल चाहे हमसे मंगा सकते हो, या आप बना बनाया रेडीमेड मटेरियल ले भी सकते हो, ठीक है। फिर नीचे का जो होल्डर है वो डाल सकते हैं आप, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एलईडी बल्ब लेना है एक, ठीक है। इसकी छोटी वाली टांग, सबसे पहले छोटी वाली टांग में ये वायर हाथों से, कोई सोल्डरिंग की ज़रूरत नहीं है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं लेना आपको, घर बैठे बैठे कोई भी कर सकता है इसको, ठीक है। तो इस दिवाली आपको Indian ladi यूज़ करनी है, चाहे आप हमसे रॉ मटेरियल ले लें, चाहे आप बनी बनी लड़ियाँ ले लें, ठीक है। अब ये रजिस्टर का काम है, ठीक है। शुरू के चार बल्बों में, चार एलईडी बल्ब की पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब जो लंबी टांग होगी उसमें ही रजिस्टर लगाना है। रजिस्टर आप चाहे यहाँ से लगाओ चाहे यहाँ से लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको आप बस इस तरीके से इसके साथ अटैच कर दो, ठीक है। आप कोई भी, कोई सी भी साइड से रजिस्टर लगा सकते हो और ऐसे ऊपर कर दो, ठीक है। ये आपका रजिस्टर लग गया। अब दूसरी छोटी टांग लो, ठीक है, तो इसको भी हम छील सकते हैं। तो अब इसकी जो पॉजिटिव, पॉजिटिव टांग में हमने रजिस्टर लगाया था, अब इस पर ये वायर लगा दो, ठीक है। शुरुआत के चार बल्ब में आपको ये रजिस्टर लगाना है इसी तरीके से, ठीक है। ये बस ध्यान रखना है कि इनकी जो वायर है आपस में टच ना हो, ठीक है। जैसे ये दोनों आपस में टच नहीं होने चाहिए, ठीक है। फिर हल्की सी इसमें भी क्या गांठ मार दीजिए, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है, ऐसे गांठ मार दीजिए इसमें भी। अब इसकी जो ये वायर है ये इसके अंदर से निकाल दीजिए, ठीक है। अब जो diamond cap होती है वो इसमें फिक्स कर दीजिए, ये ऐसे, ठीक है। अब इसको फिर से ट्विस्ट कर दीजिए ऐसे, ठीक है, ये आपका ऐसे जुड़ जाएगा। अब यही प्रोसीजर आपका सेम आगे तक चलता रहेगा। पहले चार बल्ब में तो आपका रजिस्टर लगेगा। फिर से कैप लीजिए, ठीक है, ये कैप ऐसे डाली, ठीक है। अब ये बल्ब, अब फिर से बल्ब लीजिए, ठीक है, लंबी वाली टांग पॉजिटिव, छोटी वाली टांग नेगेटिव। तो पहले यानी कि ये वायर छोटी वाली टांग में लगेगी, ऐसे कर लीजिए साइड, और छोटी वाली टांग पे आप लगा दीजिए ऐसे, ठीक है। ये अब इसकी जो बड़ी वाली टांग है पॉजिटिव में, ठीक है, पॉजिटिव में रजिस्टर किसी भी साइड से लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये इसके साथ लगा दीजिए, तो ये हो गया आपका कुछ इस तरीके से ये, ठीक है। अब इस पे तो ये रजिस्टर लग गया। अब इस पे भी, इसकी दूसरी साइड पे भी ये वायर इस पे जोड़ देनी है, ठीक है। सब कुछ सिंपल सा है, घर में बैठे कोई भी सीख सकता है इसको वीडियो को देख के आराम से। तो आप हमसे चाहे बनी बनाई लड़ियाँ ले लीजिए ऑर्डर पे, बनी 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 लड़ियाँ आप ऑर्डर पे यानी कितनी भी लेंथ की आप मंगा सकते हैं हमसे, ठीक है। नंबर आपको स्क्रीन पे दिखाई भी दे रहा होगा, ठीक है। इस तरीके से गांठ मार लीजिए, ठीक है, या फिर आप रॉ मटेरियल भी हमसे परचेस कर सकते हैं। फिर इसके अंदर से ये वायर ऐसे निकाल लेनी है। अब diamond cap इसके ऊपर फिक्स कर देनी है ऐसे। तो बहुत ही सिंपल सा है ये काम, घर में बैठे कोई भी बना सकता है। और हमें चाइना का जो भी लड़ियाँ हैं वो सब और बॉयकॉट करनी है हमें, ठीक है, इस बार, और indian ladi को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है। तो इस तरीके से आपको पूरी की पूरी यानी कि ये वायर तक इस तरह से करते रहना है। हार्डली आधे से पचास मिनट के अंदर, ठीक है, तीस से पचास मिनट के अंदर ये लकड़ी तैयार हो जाती है, ठीक है। जैसे हमने दो बल्ब में आपको दिखाया कि आपको रजिस्टर जोड़ना है, वैसे ही चार बल्ब में आपको ये रजिस्टर जोड़ने हैं। शुरू के चार बल्ब में और आखिरी के चार बल्ब में ये रजिस्टर जुड़ेंगे आपके, ठीक है। शुरू के चार बल्ब में और आखिरी के चार बल्ब में ये रजिस्टर आपको जोड़ने हैं। तो ये लास्ट तक पहुंच गए हम, ठीक है। आपकी जो पूरी लड़ी है उसमें इकतालीस से बयालीस बल्ब तक लग सकते हैं, ठीक है। इसको भी ट्विस्ट कर लेंगे। और मैंने आपको बताया था ना, जो लंबी तार है आपकी, ये पूरी लंबी वाली तार आ रही है आपकी सीधी, तो ये बनेगी पॉजिटिव, ठीक है। तो इसको पॉजिटिव पता करने के लिए आप इसमें ऐसे गांठ मार के रख सकते हैं, ठीक है। अब इसको ट्विस्ट कर लो आप, ठीक है। जो आपकी छोटी वाली थी वो नेगेटिव बनेगी। अब क्योंकि लास्ट बल्ब जोड़ना है आपको, तो लास्ट बल्ब किस तरीके से जुड़ेगा आपका वो देख लेते हैं, ठीक है। तो ये नेगेटिव है आपका, और ये हमने जो गांठ मारी थी ये पॉजिटिव, ये लंबी वाली है जो पूरा रोल था, ठीक है, वो वाली है, तो ये पॉजिटिव बनेगी आपकी। तो ये इसके अंदर डाल लेते हैं, ठीक है। और क्या करना था, नेगेटिव पे, पहला नेगेटिव पे जुड़ेगा आपका, तो नेगेटिव ज्वाइन कर लो इस तरीके से, ठीक है। इसको ऊपर कर लीजिए ऐसे ऊपर, ठीक है। अब पॉजिटिव पे हमें क्या है, रजिस्टर, शुरू के चार रजिस्टर शुरू के बल्ब में जुड़ेंगे और लास्ट के चार बल्ब में ये रजिस्टर जुड़ेंगे। तो ये लास्ट बल्ब है आपका आखिरी, ठीक है। पहले तीन पे हम जोड़ चुके हैं, तो ये आखिरी बल्ब है, तो ये आखिरी बल्ब पे रजिस्टर जुड़ गया। इसको भी ऐसे ऊपर कर देंगे। अब ये जो पॉजिटिव है, ठीक है, इसको इसके अंदर से डाल दीजिए, ये इसके अंदर से आ जाएगा। चाहे आप गांठ खोल सकते हैं क्योंकि अब हमें पता है कि ये पॉजिटिव है, ठीक है। तो ये ऐसे इसके अंदर से, अब ये इसके साथ आप अटैच कर सकते हैं इस रजिस्टर के साथ। तो ये आपका कुछ इस तरीके से अटैच हो जाएगा, ठीक है। लास्ट बल्ब है, तो शुरू के चार बल्ब में ये रजिस्टर लगेगा और आखिरी के चार बल्ब में ये रजिस्टर लगेगा। तो ज़रूरी नहीं आप दस मीटर की बनाएं, आप बारह मीटर। तो ये रजिस्टर आपका, ठीक है, शुरू के चार बल्ब में और आखिरी के चार बल्ब में लगाना है आपको, ठीक है। फिर से आपको इसमें गिठाक मार देनी है, ठीक है। ये ट्विस्ट करके रखना है आपको, ठीक है। ये आपका ट्विस्ट हो जाएगा, ठीक है। और लास्ट में भी आपको गिठाक लगा देनी है इसमें, जैसे अभी तक हम सब में लगाते हुए आ रहे थे। तो इस तरीके से गिठाक लगा दीजिए, ठीक है। और इसे इसके अंदर रख लीजिए अब, ठीक है। और इसके कैप लगा देंगे, diamond cap, ठीक है। तो ये diamond cap ऐसे लग जाएगी। तो अब आपकी ये पूरी जो सीरीज़ लड़ी है, ठीक है, indian series ladi आपकी ये ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। अब इसका जो आखिरी काम बचा है वो बचा है आपका सर्किट लगाने का, ठीक है। क्योंकि जो आपके एलईडी बल्ब होते हैं ना, ये डीसी में वर्क करते हैं और आपको पता है हमारे घर में एसी सप्लाई होती है, ठीक है। तो अगर इसे हम डायरेक्ट लगा के देखें तो उतना अच्छा नहीं दिखाई देता है। तो अब हम क्या करेंगे, यानी कि जो हमारे घर की एसी है उसे कन्वर्ट करेंगे हम डीसी में, और उसके लिए हमें जरूरत पड़ेगी इस डायोड्स की, ठीक है। तो इस डायोड से हम बनाएंगे ब्रिज रेक्टिफायर, ठीक है। तो आपको चार डायोड ले लेना है ये, ठीक है। तो चार डायोड मैं निकाल देता हूँ ये इस तरीके से, ठीक है। ये चार डायोड की जरूरत पड़ेगी हमें। तो पहले हम दो लेंगे। तो मैंने आपको बताया था डायोड में दो आपकी एक सिल्वर पट्टी होती है और एक ब्लैक पट्टी होती है, ठीक है। छोटी सी सिल्वर पट्टी और ब्लैक पट्टी। जो सिल्वर होती है वो होती है पॉजिटिव टर्मिनल और जो ब्लैक होती है वो होती है नेगेटिव टर्मिनल। तो आपको दो सिल्वर पट्टी साथ में रखनी है, ठीक है। बहुत सिंपल सा है, और इस तरीके से इन्हें ज्वाइन कर देना है, ठीक है। ये दो पॉजिटिव पॉजिटिव साथ में हो गए, ठीक है, दो पॉजिटिव पॉजिटिव साथ में हो गए। और वैसे ही आपको दो ब्लैक ब्लैक को साथ में ज्वाइन कर लेना है इस तरीके से, ये आपका, ठीक है। ये दो ब्लैक ब्लैक आपके साथ में ज्वाइन हो गए। अब ये जो दो बचे हैं इनके, इनको आपस में ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो ये आपका ब्रिज रेक्टिफायर बन जाएगा जो आपकी एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देगा और आपकी लड़ी ईजिली से ग्रो कर जाएगी, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपका ब्रिज रेक्टिफायर बन गया है, ठीक है। ये हो गए आपके पॉजिटिव पॉजिटिव और ये हो गया आपके नेगेटिव नेगेटिव, ठीक है। अब किस तरीके से सप्लाई जाएगी और किस तरीके से कनेक्शन होंगे इस सर्किट के, वो देख लेते हैं, ठीक है। देखो स्टार्टिंग में हमने गांठ मारी थी ना, जो हमने स्टार्टिंग में गांठ मारी थी, अब उसको खोल लेंगे, ठीक है। अब हम चेक कर लेंगे पॉजिटिव कौन सी थी, जो हमारी लंबा वाला गोल पूरा रोल था, ठीक है, और वो क्या थी, सीधी वायर थी, तो उसे चेक कर लेंगे कि वो कौन सी है, ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो ये ये आपकी सीधी वायर जो, ठीक है, ये आपकी पूरी सीधी थी, पूरी की पूरी सीधी, तो ये आपकी पॉजिटिव बनेगी, और ये छोटे छोटे पीस थे आपके, ये नेगेटिव बनेंगे। तो ठीक है, फिर से पॉजिटिव में गांठ मार के रखते हैं ताकि ध्यान रहे, ये पॉजिटिव है, ठीक है। तो फिर से ट्विस्ट कर लेते हैं इसको इस तरीके से, ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो ये हो गया पॉजिटिव और ये हो गया नेगेटिव, ठीक है। तो अब ये, ठीक है, पहचान करने के लिए कि ये सर्किट है हमारा, ठीक है, इसकी भी लड़ी बनती है, milky cap के नाम से आता है ये ऐसे, ठीक है। तो हम इसका सर्किट बना रहे हैं, तो ये इसके अंदर डाल देंगे, ठीक है। तो ये नेगेटिव वाला है, तो आपने जो ब्रिज रेक्टिफायर बनाया था उसका नेगेटिव टर्मिनल इससे अटैच हो जाएगा, यानी कि ब्लैक ब्लैक जो दो ब्लैक ब्लैक साथ में है उसको ज्वाइन कर लेंगे इसके साथ ऐसे। ये आपका ब्लैक ज्वाइन हो गया इसके साथ, ठीक है। और अब पॉजिटिव वाला, ठीक है, जो आपने पॉजिटिव बनाया था, तो चाहे तो आप ये जो आपने गांठ मारी थी इसको खोल लीजिए, ठीक है, और ट्विस्ट कर लीजिए अच्छे से, ठीक है। तो ये आपने ट्विस्ट कर लिया इसको और इसके अंदर से निकाल दीजिए, ठीक है। ये तो अब ये पॉजिटिव था, तो जहाँ पे दो सिल्वर सिल्वर आपने ज्वाइन करी थी उस पर ज्वाइन कर दीजिए इसको, तो ये हो गया आपकी दो सिल्वर सिल्वर ज्वाइन, ठीक है। तो ये आपका आउटपुट हो गया, ठीक है। अब जो आपकी एसी से इनपुट आएगा, दो वायर लेनी है आपको, ठीक है, आपको दो वायर ले लेनी है इस तरीके से, और एक यहाँ ज्वाइन करोगे और एक यहाँ ज्वाइन करोगे, ठीक है। इसमें पॉजिटिव नेगेटिव का कोई सीन नहीं, आप दोनों में से किसी में भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। एक ऐसे कर लीजिए आप यहाँ पे इस तरीके से, दूसरी वायर दूसरे साइड पे जोड़ देनी है, ठीक है। आपको पिक में भी दिखाई दे रहा होगा, जो दो आपकी सिल्वर थी वो आपकी हमने पॉजिटिव बना दी है, और जो आपके दो ब्लैक ब्लैक ज्वाइन करे थे वो नेगेटिव है। जो पॉजिटिव है वो लड़ी के इससे आया है, ठीक है, जो लड़ी की लंबी वाली वायर थी वो उससे पॉजिटिव में जुड़ी है, यानी दोनों सिल्वर वाले पॉइंट पे, और जो दोनों ब्लैक वाले पॉइंट है वो नेगेटिव में, यानी कि जो छोटी छोटी वायर काटी थी हमने, ठीक है, बारह बारह इंच की, और बाकी जो दो बचे थे उससे हमारा क्या आ जाएगा, एसी का इनपुट आ जाएगा, ठीक है। ये जो दो, ये दो वायर हमारी जो निकली है इससे, ये हमारे एसी के इनपुट से आएंगी, ठीक है, यानी कि एसी का आउटपुट इनपुट इनमें आएगा और आउटपुट निकलेगा इस पे डीसी में, ठीक है। अब चाहो तो आप इनको हाथ से मोड़ लो या इनको आप सीजर से कट कर सकते हो, तो चाहो तो आप इनको मोड़ के छोटा कर सकते हो ताकि इस सर्किट के अंदर आ जाए, या आप इनको सिंपली सीजर से कट भी कर सकते हो ऐसे छोटा छोटा, ठीक है। अगेन ध्यान रखना है कि ये आपस में कोई भी टच ना हो, ठीक है, वरना शॉर्ट होने के चांसेस होते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। तो ऐसे अब ये छोटा हो गया, ठीक है। तो अब इनकी भी क्या कर लेंगे आप, एक छोटी सी गांठ मार लेंगे, ठीक है। बस ध्यान रखना है आपस में टच ना हो कोई भी, ठीक है, इस तरीके से। और ये जो वायर्स हैं इनको इनके बीच से निकाल देंगे, ठीक है, ये ऐसे, ठीक है। तो इसे थोड़ा सा एडजस्ट करके आप इसके अंदर फिक्स कर देंगे। ये आपका सर्किट तैयार है, ठीक है, और आपकी पूरी लड़ी भी बन चुकी है। अब मैं आपको इसको जला के दिखाऊंगा, ठीक है। ये इसके साथ ऐसे कवर कर लेंगे। तो ये आपकी एलईडी सीरीज indian ladi आपकी बन चुकी है, ठीक है। सीरीज indian ladi आपकी तैयार है diamond cap में, ठीक है। तो मैं इसे आप डायरेक्ट एसी से कनेक्ट करके दिखाता हूँ आपको और जला के भी दिखाता हूँ कि ये कैसी दिखती है। आपकी indian series LED ladi बन चुकी है, ठीक है, बिल्कुल तैयार है आपकी, सर्किट सर्किट सब लग चुका है, ठीक है। और ये आपकी diamond cap में बनी है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट कैप भी हमारे पास अवेलेबल हैं। तो आप हमसे डायरेक्ट इसको बना बनाया यानी कि आप रेडीमेड ऑर्डर कर सकते हैं या फिर इसका रॉ मटेरियल भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। मैं आपको जला के भी दिखाता हूँ डायरेक्ट एसी से, ठीक है। देखिए, ठीक है, एसी में कनेक्शन है हमारा। मैं आपको इसको जला के भी दिखा देता हूँ कि ये कैसी दिखेगी। देखिए इसका कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है आपका, इतने उजाले में भी आप देख सकते हैं इसके कलर को, ठीक है। ये बहुत ही खूबसूरत सा आपका रेड ब्लू में है आपका लाल और नीला, ठीक है, नीला कलर। मैं आपको लाइट बंद करके भी दिखा देता हूँ इसको, ठीक है। देखिए, ठीक है, ये देखिए लाइट बंद करके कितना प्यारा कलर दिखाई दे रहा है आपका रेड ब्लू में आपका। और जब रात को यूज़ की जाती है आपकी तो बहुत ही अच्छा, यानी कि पूरा जगमगा जाता है आपका पूरा घर, कोई भी बिल्डिंग जहाँ भी आप इसको यूज़ करने वाले हैं पूरा जगमग जाएगा, ठीक है। तो ठीक है, अब पूरा जगमग जाएगा, बहुत ही अच्छा कलर दिखाई दे रहा है आपको। तो आप हमसे यानी कि इसको रेडीमेड भी ऑर्डर कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में भी आती है हमारे पास, ठीक है। पूरा रॉ मटेरियल हमारे पास पड़ा हुआ है आपका, ठीक है। देहरादून में कहीं भी हम सप्लाई कर सकते हैं इसको, ठीक है। और ऑनलाइन आप चाहे तो आप कहीं भी ऑल ओवर इंडिया कहीं भी आप मांग सकते हैं, हम उसको सप्लाई कर देंगे पूरा रॉ मटेरियल, ठीक है। आप रेडीमेड ले लीजिए, नंबर आपका स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ठीक है, किस तरीके से बनाई गई है आपकी, ठीक है, पूरी इंडियन बेस है आपकी। तो चाइना का बॉयकॉट करें और इस दिवाली इंडियन को ही सपोर्ट करें, ठीक। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर जरूर करें, ठीक है। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप कमेंट जरूर करें, कोई कमियाँ, कोई सजेशन या कोई एडवाइस हो तो कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू, धन्यवाद।